सुबह शाम की छोटी मोटी भूख में कुछ हल्का फुल्का Tasty कम तेल का अगर नाश्ता खाना चाह रहे हैं तो आप इस नाश्ते को एक बार ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा क्योंकि हम इसे बनाने वाले हैं एक कप पोहे से। पोहा इसके लिए हमें पतले वाला चाहिए। अगर आपके पास बाई चांस पतले वाला पोहा ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मोटे वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर कोशिश कीजिए कि आपके पास अगर पतले वाला पोहा हो तो आप उसी का इस्तेमाल कीजिए। तो चलिए, पोहा थोड़ा गंदा तो होता ही है, सभी को ही पता है, इसको वॉश करके लेना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक कप पानी डाल दिया है। अब ये देखिए जो पानी है ये ऊपर से कितना गंदा सा होने लगा है। तो मैं इसको टैप के नीचे दो से तीन बार यहाँ पर धोकर लेकर आ गई हूँ। अब जो हमारा पोहा है बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो चुका है, यानी कि देखिए बढ़िया से साफ़ हो चुका है। तो हमें यहाँ पर इसका सारे पानी हमने यहाँ निकाल चुके हैं। अब हम इसको यहाँ पर ढक कर रख देते हैं सोक होने के लिए, सिर्फ पाँच से छः मिनट के लिए, इससे ज़्यादा नहीं। पाँच छः मिनट में देखिए जो हमारा पोहा है अच्छे से सोक हो गया है, पानी को इसने अच्छे से सोक कर लिया और खिला खिला हो गया है। और ये देखिए बहुत अच्छे से ये इस तरीके से मसले जा रहा है, मतलब ये गल गया है। अब क्या करना है, पोहा तो चलो हमारा रेडी हो गया, हमने इसको थोड़ा सा और मसल दिया है हाथों से। अब इसमें मैं दो टेबल स्पून यहाँ पर बेसन ऐड कर रही हूँ। दो टेबल स्पून ही बेसन ऐड करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो बेसन का ही स्वाद आएगा जो कि अच्छा नहीं लगेगा। अब यहाँ पर मैं एक प्याज कट कर कर ऐड कर रही हूँ। साथ में मैंने यहाँ पर गाजर ले लिया, एक टुकड़ा मैंने गाजर का ग्रेट कर कर यहाँ पर ले लिया है। गाजर को ग्रेट करके लेना है, बारीक कट कर कर या चॉप करके नहीं लेना है। एक टुकड़ा मैंने शिमला मिर्च का कट कर कर ले लिया है और साथ में तीखी के लिए दो से तीन हरी मिर्ची बारीक कट कर कर ले ली है। और ऊपर से डाल रही हूँ मैं इसमें सात से आठ कड़ी पत्ते। आप इसको साबुत डाल दीजिए या इसको बारीक कट कर कर डाल दीजिए, आपकी मर्जी है। मैं तो साबुत ही डालती हूँ क्योंकि अक्सर मैं ऐसे ही बनाती हूँ, इसे मुझे इसका फ्लेवर बहुत पसंद है। साथ में मैंने एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और ये है हमारा आधा चम्मच चाट मसाला। घर की बेसिक चीज़ों से और दो बूंद तेल में बना ये नाश्ता सच में इतना बढ़िया बनता है ना, आप इसको हफ्ते में तीन से चार दिन बनाकर ज़रूर से खाना पसंद करेंगे अगर आपने इसका एक बार टेस्ट चख लिया। तो भाई चलिए यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों से मसल मसल के मिक्स दे दिया है। तो मिक्सचर हमारा रेडी है। अब हमें क्या लेना है, मैंने यहाँ पर एक इस तरीके का कप ले लिया है, मेजरिंग कप है ये। ये ना हो आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं, कोई छोटी कटोरी हो, इस टाइप की कटोरी होती है, उसको आप यहाँ पर तेल से अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। तो चलिए इस मेजरिंग कप को मैंने यहाँ पर अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अच्छे से ये जो हमारा बर्तन है ये चिकना हो गया है। अब इस मिक्सचर में से हम इस तरीके से मिक्सचर इसके अंदर यहाँ पर फिल करेंगे। तो हमें ये यहाँ पर आधा कप ही फिल करना है, इससे ज़्यादा नहीं। हाथों से थोड़ा सा इसको बैठा देंगे, सेट कर देंगे किनारे बिल्कुल इस तरीके से, और हथेली पर रखकर बस इस तरीके से आप इसे पलट देंगे। तो जो हमने ग्रीस करा था यानी तेल लगाया था कटोरी में, उससे ये फ़ायदा हुआ है कि ये देखिए आसानी से ये नाश्ता निकल गया है। देखने में लुक वाइज भी अच्छा लगेगा और सभी नाश्ते एक ही साइज़ के बनकर यहाँ पर तैयार होंगे। इसलिए यहाँ पर मैंने मेजरिंग कप या फिर कटोरी का इस्तेमाल किया है। अब एक थाली या प्लेट ले लेंगे जिसमें हम इस नाश्ते को यहाँ पर स्टीम करने वाले हैं। तो पहले स्टीम करने से पहले थोड़ा सा जो प्लेट या थाली आप ले रहे हैं उसको हल्का सा तेल या बटर से चिकना कर लीजिए। उसके बाद इस नाश्ते को इसके बीच में आप सेंटर में इस तरीके से रख दीजिए। तो मैंने चार ही पीस बनाए हैं, अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप ज़्यादा रख दीजिए। बस इसको मैंने कढ़ाई में गर्म पानी होने के लिए पहले से रख दिया था। थाली को मैंने इसके ऊपर सेट कर दिया है और मैं इसको यहाँ पर छः से सात मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से स्टीम होने दूँगी। जो हमारा बेसन और जो पोहा है वो अच्छे से स्टीम हो चुका है, ये देखिए, और नाश्ता बिल्कुल बढ़िया मज़ेदार बनकर तैयार है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। इसको हमें यहाँ पर ठंडा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। जैसे आपने देखा है कि हम कोई चीज़ स्टीम करते हैं तो हम उसको ठंडा करते हैं पहले कुछ दिन, पर इस नाश्ते को ठंडा नहीं करना है। ये इंस्टेंट वाला नाश्ता है, बिना किसी तैयारी के सुबह शाम की हल्की फुल्की भूख में आप इसको बनाकर दे सकते हैं। तो चलिए अब इस नाश्ते को देंगे ट्विस्ट। इसके लिए एक पैन में थोड़ा सा तेल डाला है, थोड़े से दाने मैंने यहाँ पर काली सरसों के डाल दिए हैं और उसके अंदर मैं यहाँ पर इस नाश्ते को कर रही हूँ ट्रांसफ़र। आप इस नाश्ते को घी या बटर में भी हल्का फुल्का सा यहाँ पर इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पर मतलब कह सकते हैं कि सेक सकते हैं। तो मैंने तो यहाँ पर तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो घी बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जब नीचे से हल्का सा सिक जाए तो इसको पलट के दूसरी साइड से भी हम सेक लेंगे। दोनों साइड से अच्छे से अलट पलट कर इसे थोड़ा सा क्रिस्प होने तक हम इसे यहाँ पर सेक लेंगे। जो ऊपर की इसकी लेयर है ना वो हल्की सी क्रिस्प हो जाए। और ये देखिए जो कलर है ना कितना चटाकेदार आया, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रही हो ना तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर से बताइएगा कि आप ये recipe कहाँ से देख रहे हैं। और वीडियो को एक छोटा सा लाइक they दीजिएगा मुझे मोटिवेट करने के लिए। और नाश्ता बनकर हमारा तैयार है। तो चलिए हम इस नाश्ते को कर लेते हैं अब सर्व। तो इसको मैंने सॉस के साथ सर्व किया है। अगर आप इसे रूखा भी खाएंगे ना तो ये बहुत अच्छे लगने वाला है। बच्चों के टिफ़िन में दे या घर की छोटी मोटी भूख में बनाए, जब मर्जी बनाए, इंस्टेंट बनकर ये नाश्ता फटाफट से तैयार हो जाता है। तो recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।